नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब।
ज्येष्ठ महीने के चौथे मंगलवार से संकट मोचन पड़ा था, इसीलिए दोस्तों ज्येष्ठ महीने को हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही पवित्र महीना माना गया है और कहा जाता है कि ज्येष्ठ महीने के सभी मंगलवार को कोई भी व्यक्ति अगर पूजा पाठ उपाय कर ले तो वह उपाय का उसको पलट करके करोड़ों गुना लाभ है। और आज जिन उपायों के बारे में हम आपको बताने आ रहे हैं दोस्तों, यह उपाय ऐसे उपाय हैं जो आपके जीवन के हर दुख से आपको मुक्ति दिला सकते हैं और आपके जीवन की कोई भी मनोकामना हो वह भी पूरी हो सकती है। इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि hanuman ji की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, hanuman ji के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, hanuman ji की वो आशीर्वाद आपको मिले जिसके बाद आपके जीवन में कभी भी दुखों का सामना ना करना पड़े और आप अपने जीवन में सीढ़ी चढ़ते चले जाएं कामयाबी की। तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट में तुरंत लिख दीजिए hanuman ji महाराज की जय। अब जितने भी हम आपको उपाय बताने वाले हैं दोस्तों, इन उपायों को बहुत ध्यान से सुनिएगा। यह उपाय ऐसे उपाय हैं जो अगर आपने ज्येष्ठ महीने के दूसरे मंगलवार मतलब 16 मई 2023 के दिन कर लिए तो यकीन मानिए आपकी हर मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी और आपके जीवन में हर तरह के दुखों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। परंतु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दोस्तों हाथ जोड़कर के निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय है नौकरी प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप अपने जीवन में नौकरी की तैयारी कर कर के थक चुके थे, आपकी नौकरी नहीं लग रही थी, ये देख रहे हैं कि आपसे कमजोर व्यक्ति की नौकरी लग गई परंतु आपकी नौकरी नहीं लग पा रही, तो इसकी मुख्य वजह क्या हो सकती है? दोस्तों इसकी मुख्य वजह यही है कि आपका मंगल ग्रह बहुत ही कमजोर है। मंगल ग्रह की वजह से आपके जीवन में ऐसे दोष आ रहे हैं जिसकी वजह से नौकरी लगने में बहुत सारी बाधाएं आ रही हैं। तो आपको क्या करना होगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, बस आप लोगों को यह करना है कि ज्येष्ठ महीने के दूसरे मंगलवार के दिन आपको hanuman ji महाराज के मंदिर में जाकर के मीठे पान का बीड़ा hanuman ji महाराज को अर्पित करना है और वहां पर बैठे-बैठे 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करना। मीठे पान का बीड़ा hanuman ji महाराज को बहुत ही प्रिय है और अगर कोई भी व्यक्ति यह करने के बाद वहां पर 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ कर ले, मन चाहे नौकरी उस व्यक्ति की लग जाती है। दूसरा उपाय दोस्तों, घर की बरकत का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि आपके घर की बरकत हो, उन्नति हो, आपके घर पर कभी भी काला जादू, बंधन, काली विद्या का असर ना हो, आपके घर के सभी लोग बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, तो आपको क्या करना।
होगा। ज्येष्ठ महीने के दूसरे मंगलवार के दिन हमारे वेद पुराणों में साफ साफ कहा गया है कि अगर आप पंचमुखी मूर्ति किसी भी मंदिर को दान कर दें तो इससे आप जी की असीम कृपा हासिल होती है। मान लीजिए आप पंचमुखी मूर्ति hanuman ji की किसी भी मंदिर में दान नहीं कर सकते हैं तो आप लोग एक छोटी सी घंटी या किसी भी मंदिर में ले आकर के दान कर दे। ऐसा करने से आपको hanuman ji की वो कृपा हासिल होती है जिसके बाद आपके घर की बरकत भी होती है, उन्नति भी होती है और hanuman ji का आशीर्वाद आपके परिवार पर हमेशा बना रहता है। तीसरा उपाय दोस्तों, धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि hanuman ji के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन चुंबक की तरह खींचा हुआ चला है, जो आपके पास पहले धन आ रहा था, धन आते आते रुक गया, आप चाहते हैं वापस से आप लोग की वो शुरू हो जाए तो आप शुरू हो जाए तो आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों।
को क्या?
आधा किलो गुड़ लीजिए, आधा किलो गुड़ पर एक तुलसी का पत्ता रख दीजिएगा और ये ले जाकर के किसी भी हनुमान मंदिर में दान कर दीजिएगा। इतना अगर आपने कर दिया 16 मई 2023 के दिन, यकीन मानिए जो आपके जीवन में धन संबंधित परेशानियां चल रही हैं वो परेशानियां तो खत्म होंगी ही होंगी, उल्टा आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खिंचा हुआ चला आएगा। ये एक महा उपाय है जो प्राचीन काल के समय से चला हुआ आ रहा है। ये आप करके देखिए, अवश्य ही आपके धन संबंधित परेशानी खत्म हो जाएंगी। चौथा उपाय है दोस्तों, कर्ज मुक्ति का महा उपाय। अब मान लीजिए आपने ऐसा कोई कर्जा लिया हुआ था जिस कर्ज के बोझ में आप लोग दबते हुए चले आ रहे हैं और आप इस चीज को लेकर के बड़ा ही परेशान हैं। आप चाहते हैं कि आपका कर्जा हमेशा के लिए खत्म हो जाए तो यह उपाय कीजिए जो आपको बताना है। एक नारियल लीजिए, नारियल होना चाहिए दोस्तों जटा वाला नारियल जिसमें पानी भरा हो। उस नारियल पर आप लोगों को SWASTIK का निशान लाल सिंदूर से बनाना है और उस पर एक मोली धागा बांध करके किसी भी हनुमान मंदिर में दान कर देना है। इतना अगर आपने कर।